नमस्कार, आपका स्वागत है। महिलाओं को इस दिन अपने बाल भूल से भी नहीं धोने चाहिए। दोस्तों, भारत में कई ऐसी धारणाएँ प्रचलित है जिनका संबंध प्राचीन हिंदू धर्म ग्रंथों से है। इन्हीं परंपराओं के अनुसार कुछ ऐसे कार्य है जिन्हें करने से वर्जित माना गया है, क्योंकि हमारे धर्म में प्रत्येक दिन का अलग ही महत्व होता है। इन सभी दिनों का महत्व ग्रहों से भी जुड़ा होता है। हमारे प्राचीन हिंदू धर्म में काल का परिमाण देवताओं और मनुष्यों के लिए अलग अलग होता है। ब्रह्मा जी के एक दिन को कल्प कहा जाता है, वही देवताओं का एक दिन मनुष्य के हज़ार दिनों के बराबर होता है। इसी प्रकार देवताओं की आयु लंबी होती है और मनुष्य की आयु कम होती है। इसी प्रकार सृष्टि का संचालन चलता है। साथ ही हमारे शास्त्रों में कौन से दिन कौन से कार्य करने चाहिए, इसके बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। इसलिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं, ऐसे वो कौन से दिन है जिस दिन महिलाओं को अपने बाल नहीं धोने चाहिए। इसमें व्रत और त्योहार भी शामिल है। कौन से त्योहार के दिन महिलाओं को अपने बाल नहीं धोने चाहिए और कौन सा व्रत करते समय भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए। आइए आपको इसके बारे में विस्तार से बताते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ऐसी आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देख सके। दोस्तों, ज्योतिष के अनुसार गुरुवार के दिन बाल काटना, शेविंग करना और नाखून काटना अशुभ माना गया है। इससे पुत्र पर संकट खड़ा होता है। हमारे हिंदू पंचांग के अनुसार सभी त्योहार तिथि के अनुसार ही मनाए जाते हैं, जो कि शुभ होते हैं। इसलिए त्योहार के एक दिन पहले बाल धोना उचित होता है। ज्योतिष शास्त्र की दृष्टि से अगर हम देखें तो अमावस्या, एकादशी, पूर्णिमा तिथि के दिन चंद्र या तो उच्च की स्थिति में होता है या नीच की स्थिति में। ऐसी परिस्थिति में यदि सुहागिन महिलाएँ अपने बाल धोने का प्रयत्न करती है तो इसका परिणाम उनको स्वयं ही भुगतना पड़ सकता है। उनके घर परिवार में अशांति उत्पन्न हो सकती है। सोमवार के दिन सुहागिन स्त्रियाँ अपने बालों को धो सकती है। अगर सोमवार के दिन सुहागन स्त्रियाँ व्रत रखती है तो बाल धोने नहीं चाहिए। इसके अतिरिक्त यदि सुहागिन स्त्रियों के बच्चे का जन्म सोमवार के दिन ही हुआ होगा तो उस दिन में सुहागिन स्त्रियाँ अपने बाल नहीं धो सकती, क्योंकि ऐसा करने से उनके स्वयं के बच्चे का अमंगल हो सकता है। इसलिए यदि आपके बच्चे का जन्म सोमवार को हुआ है तो बिल्कुल भी सोमवार के दिन अपने बाल ना धोए। मंगलवार के दिन सुहागिन स्त्रियों को बाल नहीं धोने चाहिए। उस दिन बाल धोने से आपको आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही वैवाहिक जीवन में बाधाएँ उत्पन्न हो सकती है। इसी कारण मंगलवार को बाल धोना पड़े तो उसके दोष से बचने के लिए आंवले के चूर्ण या पेस्ट बनाकर उसे अपने बालों में लगा ले और उसके बाद धोए। बुधवार के दिन सुहागिन महिलाएँ बाल धो सकती है। अगर स्त्रियों का छोटा भाई है तो उन्हें बुधवार को बाल धोने नहीं चाहिए, क्योंकि उस दिन बाल धोने का दोष स्त्रियों के छोटे भाई को लगता है। इससे बचने के लिए आप वरुण देव या फिर बुधवार के स्वामी श्री गणेश की आराधना कर सकते हैं। गुरुवार के दिन सुहागिन स्त्रियाँ ही नहीं, बल्कि पुरुष को भी अपने बाल नहीं धोने चाहिए। इस दिन घर में पोछा भी नहीं लगाना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि गुरुवार को बाल धोने से आपके घर में गरीबी आती है। यदि सुहागिन औरतें गुरुवार के दिन अपने बाल धोती है तो उनके पति की उम्र कम हो सकती है। अगर किसी कारणवश बाल धोना पड़े तो हल्दी या बेसन को अपने बालों में लगाए और फिर धो ले। शुक्रवार के दिन सुहागिन महिलाएं अपने बाल धो सकती है, लेकिन जिन स्त्रियों को पुत्र की कामना हो या जिनके पुत्र हो, वे शुक्रवार के दिन अपने बाल ना धोए। शुक्रवार के दिन अगर किसी कारण से बाल धोना पड़े तो अपने बालों में थोड़ा सा दही लगाए और अपने बालों को धो ले। शनिवार के दिन सुहागिन महिलाओं को बाल धोने नहीं चाहिए, क्योंकि सभी देवताओं में शनिदेव को सबसे उच्च स्थान दिया गया है और सभी लोग शनिदेव के क्रोध से डरते हैं। इसलिए शनिदेव के दोष से बचने के लिए आप अपने बालों में दूध लगाएं, फिर अपने बालों को धोएं। सुहागिन स्त्रियां जिस मांग में सिंदूर भरती है उसे गंगा स्थल भी कहा जाता है। इसलिए सिंदूर को पवित्रता और सौभाग्य की निशानी मानी गई है। इसलिए सुहागिन स्त्रियों को अपने मांग में सिंदूर लगाकर ही पूजा करनी चाहिए, लेकिन पुरुषों को अपने बाल धोकर ही पूजा करनी चाहिए। हालांकि इससे अलग धारणा है कि शनिवार, मंगलवार और गुरुवार के दिन ग्रह नक्षत्र की दिशाएं तथा अनंत ब्रह्मांड से आने वाली अनेकानेक सूक्ष्म किरणें मानवीय मस्तिष्क पर अत्यंत संवेदनशील प्रभाव डालती है। यह स्पष्ट है कि इंसानी शरीर में उंगलियों के अग्रभाग तथा सिर अत्यंत संवेदनशील होते हैं। कठोर नाखूनों और बालों से इनकी सुरक्षा होती है, इसलिए ऐसे प्रतिकूल समय में इनका काटना शास्त्रों में वर्जित है। इसलिए महिलाओं को सोमवार, बुधवार और गुरुवार को बाल नहीं धोने चाहिए। तो दोस्तों, इन दिनों में महिलाओं को अपने बाल नहीं धोने चाहिए। अगर यह जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय मां लक्ष्मी लिखना ना भूले। धन्यवाद।